हेलो दोस्तो स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्तान एकेडमी पर मैं परविंट सिंग आप सभी लोगों के साथ में जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं दोस्तो लेब असिस्टेंट यानि प्रियोक्षाला साहिक के लिए केमेश्ट्री के अंदरगत हम बात कर रहे थे आवरत साणनी के उपर और आज हम बात करने वाले हैं आवरत साणनी का जो टॉपिक चल रहा था उसी में हमने बात स्टार्ट कर दी थी किसके बारे में दोस्तो तत्वो के गुणों में जो आवरतिता यानि की प्रियोडिश इन प्रॉपर्टीज ऑप एलिमेंट्स ठीक है और तत्वो की गुणों में आवरतिता के अंतरगत हम पढ़ रहे थे सबसे पहले प्रमाणविय तिर्जिया के बारे में और प्रमाणविय तिर्जिया के तीन बाग मैंने आपको बता दिये थे कि सह सयोजक तिर्जिया ऐनि की आपकी कोवेलेंट रेडियस क्या होती है दा ठीक निके लमबाई के आदार पर जो तीर्जाओं का घटता करम था वो भी लिक्वा दिया था तो सबसे बड़ा कौन था बांडरवाल तीर्जया फिर आपकी दादविक तिर्जिया और फिर आपकी जो है परमानविक तिर्जिया इन सभी के बारे में हम बात कर चुके थे आज हम बात करने वाले हैं परमानु तिर्जिया को जो परबावित करने वाले कारक है यानि कि आपकी factors affecting atomic radii ठीक है चलिए तो आप लिखेंगे दोस्तों अब प्रमानु तिर्जिया को प्रमानु तिर्जिया को एक सेकंड प्रमानु तिर्जिया को प्रभावित करने वाले कारक ठीक है तो प्रमानू तिर्जिया को प्रभावित करने वाले कारक कौन कौन से हैं तो पहला आ जाएगा दोस्तों आप लोगों के कौन सा प्रभावी नाभी किया आवेश कौन सा आ जाएगा पहला प्रभावी नाभी किया आवेश ठीक है तो चलिए अब बात करते हैं प्रभावी नावी के आवेश के बारे में यानि की इफेक्टिव निकलियर चार्ज इफेक्टिव निकलियर चार्ज के बारे में हम बात करने वाले हैं तो प्रभावी नावी के आवेश होता क्या है प्रभावी नाविक के आवेस का मतलब है दोस्तो नाविक के द्वारा जो नाविक है यानि निकलियस है उसके द्वारा बाहितम कोस में उपस्तित जो इलेक्ट्रोन है उसके उपर अपनी और से कितना अक्रशन लगाया जा रहा है यानि कितना अट्रेक्शन लगाया जा रहा उससे जो है दोस्तों हम क्या कहते हैं प्रबावी नाबिक के आवेस कहते हैं यानि उसके उपर जो है निकलियस का कितना प्रबाव है बाहितम कोस पे जो इलेक्टरन उपस्तित है उस पर नाबिक का कितना प्रबाव है उस प्रबाव को ही हम कहते हैं प्रबावी नाबिक के आ बाहतम कोस के इलेक्ट्रोन को अपनी और अक्रशित करना प्रभावी नाभी किया आवेज कहलाता है समझ में आ गई बात तो नाभी द्वारा बाहतम कोस के इलेक्ट्रोन को अपनी और अक्रशित करना प्रभावी नाभी के आवेज कहलाता है और इसे जो है दोस्तो इसे जैड इफेक्टिव किसे जैड इफेक्टिव से व्यक्ट या प्रदसित करते हैं किलिर है बात समझ में आ गई आबिक के द्वारा बाहेतम कोस के इलेक्टरॉन को अपनी और आकरशित करना प्रभावी नाबिक के आवेश कहलाता है और इसे जैड इफेक्टिव के द्वारा आप व्यक्त करोगे तो सर ये जैड इफेक्टिव तो हमने समझ लिया लेकिन ये जैड इफेक्टिव और परमा प्रमानू तिर्जिया जो होती है दोस्तों आपकी क्या प्रमानू तिर्जिया ये जो प्रमानू तिर्जिया होती है ये इन्वर्सली परपोस्टनल होती है यानि कि व्यूत करमानू पाती है किसके जैड इफेक्टिव के समझ में आ गई बात ये चीज जरूर याद रखना क क्यों कि कोशन में तो यही चीज हमारे काम आने वाली है समझ में आ गई बात तो जैड इफेक्टिव के इंवर्सली परपोसनल होती है क्या अरे जैड इफेक्टिव के इंवर्सली परपोसनल क्या होता है प्रमाणू तिरजिया या प्रमाणू तिरजिया के इंवर्सली पुचा जाता है कि निम्दलिकित मैंसे कौन सा सत्य है तो वहां लिखके देदेगा प्रमाणु तिर्जिया नापरबावी नाभी के आविश के वीद कर्मानुपाती होती है या इस रेष्यों में होती है तो ऐसे में आपको याद होना चाहिए कि वित्गर्मानुपाती होती है चलिए नेक्स्ट आपका second point आजाता है कोस की संख्या यानि N ठीक है तो कोस की संख्या अब ये कोस की संख्या किस परकार से प्रमानु तिर्जया को जो है परबावित करेगी यानि number of cells जो होगी वो कैसे प्रमानु तिर्जया को परबावित करती है तो आप लिखेंगे दोस्तो आपके quantum संख्या जो principle quantum संख्या थी N या मुख्य quantum संख्या या कोस की संख्या वो एक ही होती है ठीक है तो कोस की संख्या मुख्य quantum संख्या या कोस की संख्या का मान मान बढ़ता है बढ़ता है तो बढ़ता है तो प्रमानू प्रमानू त्रिजिया का मान बढ़ता है समझ में आ गई बात तो एन का मान अगर बढ़ रहा है यानि कोसों की संख्या बढ़ रही है तो प्रमानु तिर्जिया जो है वो भी बढ़ती जाएगी इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब हुआ कि प्रमानु तिर्जिया यानि कि atomic radius प्रमानु तिर्जिया जो है वो directly proportional है किसके वो directly proportional है कोस की संख्या के किसके directly परपोस्टनल है कोसो की संख्या के ये बात आप लोगों को याद रखनी है समझ में आ गई बात तो इसको भी जो है आप रेड कलर में कर दीजिएगा एक मिनट रुखिए पहले इसको अटा देते हैं अब बापस से बना देते हैं और ये जो रेड कलर में कर रहा हूं ये खत आणू तिर्जा को परबावित करने वाला वो है आपका क्या परी रक्षन प्रबाव या आवरन प्रबाव या इंग्लिस में कहता है अपन इसको सिल्डिंग स्क्रिनिंग इफेक्ट और ये बहुत ही ज्यादा इंपोर्टेंट कॉंसेप्ट है इसको पूरा समझना बहुत जरूरी है ठीक है तो आप लिखेंगे परी रक्षन प्रबाव या आवरन प्रबाव ठीक है तो परी रक्षन प्रबाव या आवरन प्रबाव क्या होता है उसके बारे में हम बात करने वाले हैं अब इस परी रक्षन प्रबाव या आवरन प्रबाव को समझने के लिए मैं आप लोगों के सामने पहले एक छोटा सा डाइगराम बना रहा हूँ बहुत ही सांदर तरीके से जिससे कि आपको ये समझा जाए कि ये होता क्या है ठीक है चलिए तो अब जो है इसके सामने हम बना देंगे एक माल लो ये कक्सा है ठीक इसको मैं थोड़ा सा गुमा देता हूँ इदर से इदर से यूँ और इदर से यूँ ये इदर माल लो एक कक्सा है और फिर इदर भी एक माल लो की कक्सा है ठीक है ये ऐसे यह से कक्साए हैं यह माल लो ठीक है और एक माल लो इधर है यह लो इसको ऐसे पर एक सेकंड एक सेकंड इसको गुमाना है यह देखो यह सपोर्ज करो इतनी बढ़ी यह बाहर की कक्सा है सबसे बाहे तमकोस माल लो यह है ठीक है आपका अब यह जो दोस्तो मारे सामने बन रहा है यह क्या है यह है नुकलियस तो इसको तो आप नाम दे दो, नाबिक, क्या नाम दे दोगे, नाबिक, ठीक, अब पहली कक्सा में कितने इलेक्टरोन होते हैं, दो, तो यह इदर माल लो दो इलेक्टरोन है, ऐसे ही यहां भी कुछ इलेक्टरोन होंगे, यह कक्सा हैं तो, ठीक है, तो इसमें यह इलेक्ट ये बाहितम कक्षा है कौन सी कक्षा है बाहितम कोस है समझा गई बात ये बाहितम कोस है और ये जो दोनों है ये आंतरिक कोस है ये क्या है दोनों के दोनों आंतरिक कोस है क्योंकि बाहितम से थोड़ा अंदर है तो इनको कहेंगे हम आंतरिक कोस ठीक है चलिए अब दोस्तों तो देखिए क्या होगा कि हमारा जो ये नाभीक है ये तो क्या करेगा इन इलेक्ट्रोनों को अपनी और आक्रशन करेगा तो इन इलेक्ट्रोनों का तो अपनी और आक्रशन करवा दीजिए और इसको तो हम करवाते हैं आक्रशन को पीले कलर से ठीक है ये देखो ऐसे ये तो करेंगे इसकी तरफ आक्रशन यह माल लो यह इलेक्ट्रोन इधर आना चाता है ऐसे ही यह भी जो है इधर करेंगे आक्रशन यह भी क्या करेगा इधर आक्रशन समझ में आरी यह बात यह तो क्या करेंगे आक्रशन रिपरजेंट करेंगे क्यों क्योंकि electron के उपर होता है negative charge ठीक है इन electron के उपर क्या होगा negative charge होगा जबकि आपका नाबिक जो है वो होता है positive charge वाला तो वो क्या करेगा इनको अपनी और attract करेगा तो अक्रिशन करवाएगा थीक है मान लो भर भाई आक्रिशन तो करवा रहा है लेकिन दोस्तो इस आक्रण के साथ साथ, अट्रैक्शन के साथ साथ आपका यह जो दोनों electron है, इन दोनों electron के बीच में क्या होगा? अरे इन दोनों इलेक्ट्रोनों के बीच में रिपल्सन होगा ऐसे ही इन दोनों इलेक्ट्रोनों के बीच में क्या होगा रिपल्सन होगा यानि कि पर्तिकर्षन होगा समझ में आ गई बात तो क्या है देखो नाभीक है ठीक है उसके पास मैं कोस बने हुए होंगे एक आपका कोस फी दूसरा कोस फी तीसरा कोस फी रहसे करते करते बाहेतम कोस अब जो नाबिक है वो तो जितने भी कोस है उन सबी में उपस्तित इलेक्टरोनों को अपनी और आक्रशित करेगा यानि उनका अट्रेक्शन तो किस तरफ लेकिन दोस्तों जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन है वो दोनों जो कोस के अंदर उपस्तित इलेक्ट्रॉन है उनमें तो क्या होगा रिपल्सन होगा या नहीं होगा ना तो यह जो अट्रेक्शन और रिपल्सन हो रहा है दोस्तों मतलब हम यह कह सकते हैं कि किसी भी तत्व में जो आंतुरिक कोसके इलेक्रonों की स्थती है वो नाबिक तथा सियोजी इलेक्रon के मद्दे में आ जाती है भाई ये जो देखो ये वाले जो इलेक्रon ये ये वाला हैं इस कोसके इस तो से Leac dont किसके बीच है नाबिक और जो आपका बाहतम कोस देखो गिर गयाना ये गिरा जो बना है इसको हम कह रहे हैं नाबिक से परी रक्षन या आवरित होना और जो ये आवरन बनता है इस परबाव को ही हम क्या कह रहे हैं परी रक्षन परबाव कह रहे हैं समझ में आ गई बात क्या कह रहे हैं परी रक्षन परबाव कह रहे हैं अ अब नाबिक जो है दोस्तो उसमें उपस्तित नाबिक के आवेस जो है अगर क्या होगा दिरे दिरे दोस्तो नाबिक के आवेस के उपर जो अट्रेक्शन है वो तो बाहेतम कोस के इलेक्टरॉन के लिए कम होता जाएगा जैसे जैसे इस नाबिक से दूर जाएंगे वैसे वै या आवरन परबाव, क्या कहते हैं, परी रक्षन परबाव या आवरन परबाव कहते हैं, और जिस परकार से आपके आवरन परबाव में व्रदी होगी, वैसे वैसे प्रमानुतिर्जिया का मान भी बढ़ता जाएगा, ठीक, तो मैं इसको पूरे को थियोरी में नहीं बारा डाइग्राम की माद्यम से आप समझ सकते हो और अब मैं केवल आपको लिखवा रहा हूँ कि परी रक्षन परभाव परी रक्षन परभाव इस डायरेक्टली परपोस्नल टू परमानू तिर्जिया ठीक है ये बात आपको याद रखनी है कि जिस परकार से आपके परमा परमानू तिर्जिया में वर्दी होगी वैसे वैसे परी रक्षन परभाव बढ़ेगा जैसे जैसे परी रक्षन परभाव बढ़ेगा वैसे वैसे आपके परमानू तिर्जिया में वर्दी होगी किलियर है इतनी बात समझ में आ गई चलिए अब बढ़ते हैं हम संख्या किसकी संख्या बंदों की संख्या यानि कि आप यह कह सकते हो number of bonds किसकी बात कर रहे हैं अब हम number of bonds की बात करने जा रहे हैं तो number of bonds से किस परकार अमारी प्रमाणुतिर्ज्या प्रभावित होती है वो हम लिखेंगे तो आप लिखेंगे दोस्तों कि सहसैयो जख यानि कोवेलेंड तो सहसैयो जख तरिजिया सहसैयो जख तरिजिया बंदो की यानि bond की संख्या पर निर्भर bonds की संख्या पर निर्भर करती है ठीक है तो सहसयोजक तिर्जिया जो है वो बॉंड्स कितने हैं उनकी संख्याओं पर निर्बर करती है और ये जो है दोस्तों कैसे निर्बर करती है तो ये वित कर्मानू पाती निर्बर करती है यानि कि प्रमानू तिर्जिया अगर जो है दोस्तों बढ़ती है तो बॉंडों की संख्या क्या होगी कम होगी और अगर बॉंडों की संख्या बढ़ रही है तो प्रमानु तिर्जा कम होगी इसका मतलब क्या हुआ अरे इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों इस पॉइंट के कहने का मतलब है कि आप लोगों के अगर जो है दोस्तों क्या होता है अरे इसका मतलब क्या है इसका मतलब है जहां त्रिपल बॉंड होगा वहां प्रमानु तिर्जा छोटे होगी जहां डबल बॉंड होगा वहां त्रि तिर्जिया जादा होगी डबल बॉंड से और डबल बॉंड की तिर्जिया जादा होगी त्रिपल बॉंड से ठीक है यह order आप याद रख सकते हो ठीक चलिए तो सिंगल बॉंड की तिर्जिया डबल बॉंड से जादा डबल बॉंड की तिर्जिया त्रिपल बॉंड से जाद प्रमानु तिर्जिया को प्रबावित करते हैं अब हम लिखने वाले हैं प्रमानु तिर्जिया का जो आवरतिता है उसके बारे में अब आप लिखेंगे दोस्तो प्रमानु प्रमानु तिर्जिया में आवरतिता ठीक है प्रमानु तिर्जिया में आवरतिता यानि की periodicity in atomic radius समझमे आ गई बात तो periodicity जो है आपके atomic radius में क्या होती है उसके बारे में अब हम बात करने वाले हैं तो आप दोस्तो इसके अंदर केवल दो लाइने याद रखेंगे तो आपको पूरा का पूरा ट्रेंड जो है वो समझ में आ जाएगा और वो ट्रेंड इस परकार से है पहला तो कि किसी भी आवरत में किसी आवरत में किसी आवरत में बाई यानि लेप्ट से राइट बाई और से अगर हम जो हैं दाई और जाते हैं और दाई और जाने पर नाभी किया आवेश में नाभी किया आवेश में हुई व्रदी नाभी किया आवेश में हुई व्रदी के फल सवरूप परबावी नाभी किया परबावी नाभी किया आवेश क्या होगा बाई नाभी के आवेशuciónम बढ़ेगा और अगर ये बढ़ता है तो क्या होगा दोस्तों इलेक्ट्रोन अब्र जो है यानि इलेक्ट्रोनों के जो कोस है वो क्या होंगे सिकूडेंगे तो आप लिखोगे इलेक्ट्रोनों का कोस सिकूडेंगा क्या होगा सिकूडेंगा और अगर इलेक्ट्रोनों के कोस जो है दोस्तों सिकूड रहे है तो उसके कारण क्या होगा जिसके कारण प्रमानु तिर्जिया कामान गटेगा इसका मतलब क्या हुआ दोस्तों अगर आप जो है किसी आवरत के अंदर लेट से राइट की और जाते हो यानि आप अगर ऐसे जाते हो किसी भी आवरत के अंदर कैसे जाते हो ऐसे किलियर है बात ठीक है तो आप अगर लेट टू राइट यानि एल से आर की और जाते हो तो आपके आकार जो है दोस्तो वो क्या होता जाएगा आकार जो है वो गटता जाएगा ये आकार गटता क्यों जाता है क्योंकि जैसे जैसे हम लेप्ट से राइट की और जाएंगे दोस्तो तो आप लोग देखेंगे कि परमानू जो है उनकी एटॉमिक नंबर में वरदी हो अगर अगर उनकी प्रमानु कर्मांक में व्रदी हो रही है तो प्रमानु कर्मांक में व्रदी के साथ साथ उसके नाविक में जो आवेस है उसमें भी क्या होगी दोस्तो व्रदी होगी ठीक है तो अगर नाविक के आवेस में व्रदी होती है तो आपका क्या होगा प्रभाव और जिसके कारण प्रमानु तिर्जया का मान जो है वो गटता जाता है तो आपको ये याद रखना है कि मैं किसी भी अगर आवरत में लेट से राइट जाओंगा तो उसका आकार गटेगा ये चीज़े याद इसलिए रखना क्योंकि इनी से तो कोसन बनने वाले हैं जो हमने आगे पढ़ लिया कि बाई बताओ क्रोमियम का एटॉमिक जो इलेक्ट्रोनिक ओंफिगरेशन तो वो तो बहुत हीजी कोसन है लेकिन जब इस ट्रेंड से कोसन आएंगे तब अच्छे चोकों तो नानी याद आती है इसलिए ये याद रखना है अब अगर हम किसी भी आव इसका मतलब ये हुआ कि आपके आवरत के अंदर सार दातु जो तत्व है उनका आकार सबसे बड़ा होगा और जो हैलोजन परमाणू है क्योंकि सबसे राइट में कौन है हैलोजन परमाणू है तो उनका आकार सबसे चोटा होगा तो आप ये बात लिख लीजिए कि आवरत में सार दातु तत्वो का आकार सबसे बड़ा होता है ठीक है सार दातु तत्वो का जो आकार है वो सबसे बड़ा होता है और अगर वो सबसे बड़ा है तो इस according हैलोजन जो है उनका आकार सबसे चोटा होता है ठीक तो हैलोजन परमाणू हैलोजन परमाणू का आकार सबसे चोटा होता है समझ में आ गई बात ये बाते आपको याद रखनी है कि अगर आवरत में आप जो है सबसे बड़ा आकार पूचा जाए तो सार दादू का होता है और सबसे चोटा आकार अगर आपसे पूचा जाए तो सबसे चोटा आकार होता है हैलो जनका ठीक है चलिए ये तो हुई आवरत की बात अब दूसरा पॉइंट आप लिखेंगे दोस्तो वर्ग के लिए किसके लिए दोस्तो वर्ग के लिए तो आप लिखिए किसी भी वर्ग में किसी भी वर्ग में उपर से निच्चे यानि हलीना की रबडी सस्ती फ्री बेटा मांगे कार स्कूटर बापू राजी बेंगन आलू गाजर इन थेला कासी गए संद पर्बू ओ ऐस से टीपो फिर कल बार आई आंटी हलीना, हीना, नेहा, आर्ती, करीना, जीरोन, रिडोन ये सब चीज़े मने बताई थी ना तो इसमें अगर आप जो है निच्चे की और जैसे जैसे जाओगे आकार क्या होगा बढ़ता जाएगा तो उपर से निच्चे की और उपर से निच्चे की और आकार क्योंकि मुख्य क्वांटम संक्या जो होती है N उसका मान बढ़ता है इसलिए ठीक है तो आकार बढ़ता है तो मुख्य क्वांटम संक्या यानि की N ठीक है मुख्य क्वांटम संक्या का मतलब है N का मान बढ़ता है और यह चीज मैं आपको बता चुका हो ना कि अगर कोसो की संक्या या मुख्य क्वांटम संक्या बढ़ेगी तो आकार बढ़ेगा समझ में आ गई बात लेकिन यह बढ़ता है तब क्या होता है दोस्तों बाहितम जो है बाहिय इलेक्टरॉन पर क्या हो जाएगा नाबिक का बाहिय इलेक्टरॉन पर नाबिक का आकर्शन यानि की अट्रेक्षन आकर्शन कम होता है ठीक है कम होता है तो अगर आप से पूछा जाए कि हम किसी वर्ग में उपर से नीचे की और जा रहे हैं तो ये बताओ कि प्रमानु तिर्जिया क्या होगी तो नीचे जाने पर प्रमानु तिर्जिया तो बढ़ेगी लेकिन प्रमानु तिर्जिया के बढ़ने के साथ साथ क्या होगा मुख्य कौांटम संख के बढ़ने के साथ साथ ये जरूर होगा लेकिन कि नाबिक के साथ मैं जो बाहितम इलेक्टरॉन है उनका अट्रेक्शन जो है दोस्तों वो क्या होता रहेगा अट्रेक्शन कम होगा ये बात आप लोगों को याद रखनी है किलियर है इतनी बात ठीक है चलिए तो बढ़ते हैं अब हम दोस्तो जो है आगे की और और नेक्स्ट टॉपिक दोस्तो आपका है आइनिक तिर्जिया जिसके बारे में दोस्तो मैं अगली कलास के अंदर बात करूँगा क्योंकि अभी दोस्तो जो है आज क्या है फ्राइडे और आप लोग जाते हैं कि संटर डे और जो है आपका संडे को रहती है हमारी कलासेस का आप क्योंकि मारा पूरा इस्टाफ जाता है चुट्टी के उपर ठीक है तो इसलिए अब मिलेंगे हम मंडे को और तब तक जो है आप अपना सजेशन देते रहिएगा कि आप लोगों को और किस परकार की चीजों की जरूरत है ठीक है दोस्तो चलिए लव यू अल आफ यू एंड बाई बाई